Hello everyone, welcome back to my channel KIDZ EDUCATION. In today's video I am going to explain you the part 2 of the chapter Kaki. And video start करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे पहले बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आपको वीडियो से हेल्प मिलती है तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा। So let's start the explanation. First part में हमने देखा था कि कैसे बूढ़ी काकी जो है वो अपने नेफ्यू बुद्धिराम के साथ रहती हैं और उनके घर वालों का बर्ताव उनकी तरफ बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, खास करके उनकी जो वाइफ होती हैं रूपा, वो बूढ़ी काकी को बहुत ज़्यादा इंसल्ट करती हैं। So let's start the next part. The feast was ready, leaf plates were laid on the floor, the guest began to eat. हमने देखा था कि बुद्धिराम के बेटे की शादी हो रही थी और इसके लिए बहुत ज़्यादा ही एक फंक्शन अरेंज किया गया था। तो अब हम आगे पढ़ेंगे क्या होता है। तो दावत जो है वो तैयार थी और ज़मीन पर पत्ते का जो प्लेट होता है वो बिछाया गया था और सारे जो गेस्ट होते हैं वो खाना शुरू करते हैं। Kaki sat in her room regretting her hasty behaviour. She was not angry with Rupa. काकी अपने रूम में बैठकर अपने जल्दबाजी वाले बिहेवियर के ऊपर अफसोस कर रही थी और वो रूपा के इतने चिल्लाने पे भी उससे नाराज़ नहीं थी। How could family members eat before the guest had eaten? She decided that she wouldn't go until she was called. तो अब काकी ये सोचती है कि रूपा सही कह रही है, फैमिली मेम्बर्स बिना मेहमानों के खाए हुए पहले कैसे खा सकते हैं, और उन्होंने ये डिसाइड किया जब तक उन्हें बुलाया नहीं जाएगा वो नहीं जाएंगी। The old woman hummed as she waited to be called. She thought of all the food awaiting her and felt that she had been singing for too long. She couldn't hear a sound. Why had no one called her? Kaki wondered. तो बूढ़ी काकी जो है वो धीरे धीरे गुनगुनाने लगती हैं और वो सोचती हैं कि खाना उनका इंतज़ार कर रहा है, लेकिन फिर उन्हें एहसास होता है कि वो काफ़ी देर से गाना गा रही गाए जा रही हैं और उन्हें अब कोई भी आवाज़ नहीं मिल रही है। उन्हें किसी ने क्यों नहीं बुलाया, काकी ये सोचती हैं। She stole into the courtyard. The guests were still seated, licking their fingers and enjoying their meal. They were shocked to see the old lady. तो वो कोर्टयार्ड में पहुंचती हैं और सारे मेहमान बैठकर अपना खाना खा रहे थे, अपनी उंगलियां चाट रहे थे और खाने को एंजॉय कर रहे थे। तो वो सारे लोग बूढ़ी काकी को देखकर एकदम हक्का बक्का रह जाते हैं। Buddhiram noticed her and became red with embarrassment. He caught hold of Kaki and pulled her back into her gloomy room. तो बुद्धिराम ने जैसे ही काकी को देखा वो शर्म से एकदम लाल हो जाते हैं और वो काकी को पकड़कर दोबारा उनके रूम में डाल देते हैं। The guest had eaten, the family had eaten, the help had had their meal, but no one thought of Kaki. Only little Ladli felt both sorrow and surprise at her parents' behaviour.
तो अब सारे मेहमानों ने खाना खा लिया है, फैमिली ने भी खाना खा लिया है और जो लोग काम करने के लिए आए थे उन्होंने भी खाना खा लिया, लेकिन किसी को भी काकी का ख्याल नहीं आता है। सिर्फ लाडली जो काकी की का ख्याल करती थी उसे ही अपने पेरेंट्स के बिहेवियर पे बहुत अफसोस भी होता है और बहुत हैरानी भी होती है। उन्होंने काकी को खाना क्यों नहीं खिलाया? Why hadn't Kaki been allowed to eat before the guest had been served? Ladli had hidden her share of puris in a basket for Kaki. तो लाडली ये सोचती है कि क्या मेहमानों से पहले काकी को खाना नहीं दिया जा सकता था, और लाडली अपने साड़ी में काकी के लिए कुछ पूरियाँ बचा के रखती है। It was eleven in the night. Rupa was fast asleep in the courtyard. Ladli had been unable to sleep. और रात के ग्यारह बज रहे थे, रूपा जो है वो कोर्टयार्ड में सो रही थी और लाडली को नींद नहीं आ रही थी। The basket which hid the puris lay by her side. When she was convinced that her mother was fast asleep, she picked up her basket and walked towards Kaki's room. तो जिस बास्केट में उसने पूड़ियाँ छुपाई थी वो उसके बगल ही में रखा हुआ था, और जब उसे यह पूरा यकीन हो गया कि उसकी मम्मी जो है वो सो चुकी है तो वो उस बास्केट को उठाती है और काकी के रूम के तरफ बढ़ जाती है। Kaki lay in her room. She realized that everyone had gone to sleep after eating. Her stomach was churning with hunger. Her heart was filled with anguish. काकी अपने रूम में लेटी हुई थी और उन्हें ये रियलाइज़ होता है कि सारे लोग अब खाना खाने के बाद सोने चले गए हैं। उनके पेट में बहुत ज़ोर से मरोड़ उठ रही थी भूख से और उनके दिल में बहुत ज़्यादा चोट पहुंची थी। All of a sudden she heard a voice. Get up, Kaki, I have brought puris for you. Kaki recognized Ladli's voice. She was delighted when Ladli gave her the puris. तो अचानक उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती है कि काकी उठिए, मैंने आपके लिए पूरियाँ लाई हैं। तो काकी लाडली की आवाज़ पहचान जाती हैं और वो खुश हो जाती हैं कि लाडली उनके लिए पूरियाँ लाई है। Has your mother sent this? Kaki asked. No, this is my share. तो काकी पूछती हैं कि क्या तुम्हारी मम्मी ने ये सब भेजा है? तो लाडली कहती है कि नहीं, ये मेरा हिस्सा है। Kaki pounced upon the puris. When Kaki had finished the puris, Ladli asked, Kaki, have you had your fill? तो काकी पूरियों को तेज़ी से खाने लगती हैं और जब वो उन पूरियों को खा लेती हैं तो लाडली पूछती है कि काकी क्या आपने अपना हिस्सा पूरा खा लिया है? Just as a light shower often makes the heat worse, the few puris had merely whet Kaki's craving and she said, No my daughter, go to your mother and bring some more. तो बस थोड़े से ही बारिश होने से जैसे गर्मी बढ़ जाती है वैसे ही थोड़े से ही पूड़ियाँ खाने के बाद काकी की जो भूख थी वो और बढ़ गई। तो काकी कहती हैं कि नहीं मेरी बेटी, मुझे अभी भी भूख लगी हुई है, तो तुम अपनी मम्मी के पास जाओ और और पूड़ियाँ लेकर आओ।
Ladli said she is asleep if I wake her she will be most annoyed. तो लाडली कहती है कि वो तो सो रही हैं और अगर मैं अभी उन्हें उठाऊंगी तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगी। Take me to the place where the guest were eating she told Ladli. तो काकी कहती हैं कि मुझे वहाँ लेकर चलो जहाँ पे सारे गेस्ट खाना खा रहे थे। Ladli took Kaki by the hand and led her to the dining area. Kaki began to devour the leftovers from the leaf plates lying scattered all over. तो लाडली उन्हें हाथ पकड़ कर लेकर जाती है और डाइनिंग एरिया के पास वहाँ पे वो उन्हें लेकर जाती है। तो काकी जो है वो बचे हुए पत्तों में जो बचा हुआ खाना था वो उसे ही चाटने लगती है। Just then Rupa woke up. She did not find Ladli by her side. She looked around and saw Ladli standing beside the used leaf plates. तो उसी वक्त रूपा की आंख खुलती है और लाडली उन्हें अपने पास नहीं मिलती है। तो वो इधर उधर देखती हैं और ये देखती हैं कि लाडली जो है वो लीफ प्लेट्स के पास खड़ी है। Then to her horror she saw Kaki picking crumbs from the leftovers and eating them. Rupa was stunned and ashamed. तो और वो ये देखती हैं कि काकी जो है वो बच यूज़ किए हुए थालियों में से बचा हुआ खाना खा रही हैं और रूपा ये देखकर बिल्कुल ही हक्का बक्का रह जाती है और उसे बहुत ज़्यादा शर्म आती है। She lifted her hands towards heaven and prayed for mercy. How how cruel I have been. Today was my son's engagement. Hundreds of people feasted, but I could not feed an old helpless woman. तो वो अपना हाथ जो है वो आसमान की तरफ उठाती हैं और दुआ और अपने लिए प्रार्थना करती हैं कि मैं कितनी ज़्यादा बुरी हूँ। आज मेरे बेटे की सगाई थी, मैंने सारे लोगों को खाना खिलाया, लेकिन मैंने एक बूढ़ी औरत को मैं खाना ना खिला सकी। Rupa lit a lamp and went into her store room. She piled a tray with food and took it to Kaki. Rupa एक लैंप को जलाती है और स्टोर रूम की तरफ चली जाती है और वहाँ से वो एक ट्रे में खाना भर कर लेकर आती है और काकी के पास रख देती है। Kaki, come and eat, she said to her with tears in her eyes. I have committed a great blunder today, forgive me. तो का वो कहती हैं काकी से कि आप यहाँ आइए और खाना खाइए, और वो उनसे माफ़ी भी मांगती है कि मैंने आज एक बहुत बड़ा गुनाह किया है, आज मुझे आप माफ़ कर दीजिए। It was already midnight. The sky was filled with stars. Just as innocent children forget a rebuke after receiving a gift of sweets, Kaki ate, forgetting everything. तो आधी रात हो चुकी थी और आसमान में सितारे भरे हुए थे। तो जैसे ही छोटे बच्चे जो हैं वो अगर उन्हें मिठाई मिल जाए तो वो सारी बातें भूल जाते हैं तो काकी भी सारी पुरानी बातें भूल जाती है। Good wishes flowed from Kaki and Rupa delighted at the sight of her relishing the meal. तो काकी जो है वो रूपा को बहुत सारी अच्छी विशेष देती हैं और रूपा जो है वो उन्हें खाना खाते हुए देखते हुए बहुत ज़्यादा ही खुश हो जाती है। So this is the end of this chapter. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you.